बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज की वीडियो स्पॉन्सर्ड वीडियो है, जिसको स्पॉन्सर किया है Always Promise वालों ने, जो कि PORTUGAL की immigration and visa company है, जिनका स्लोगन है Promise for opportunity. नाजरीन, अगर आप पाकिस्तान, इंडिया या यूएई में हैं और europe आना चाहते हैं, या फिर आप europe में ही रह रहे हैं और इलीगल हैं और लीगल होना चाहते हैं, तो PORTUGAL आपके लिए बेहतरीन जगह है। उसकी वजह क्या है? PORTUGAL का immigration प्रोसेस दूसरे ममालिक से आसान है। PORTUGAL का immigration जो टाइम पीरियड है वो दूसरे ममालिक से कम है, और PORTUGAL की जो नेशनैलिटी लेने का प्रोसेस है और टाइम पीरियड है वो भी दूसरे तमाम यूरोपियन कंट्री से बनिस्बतन आसान और कम है। यहाँ आपको 10 से 11 महीनों के प्रोसेस के बाद टेम्परेरी परमिट मिल जाता है। यहाँ पे आप अपनी फैमिली को पाकिस्तान या इंडिया से बड़ी आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका बच्चा अगर पैदा होता है, उसकी पैदाइश PORTUGAL में होती है, तो उसको गवर्नमेंट पासपोर्ट देगी। और अगर कोई बच्चा स्कूल गोइंग है और वो कम अज़ कम 2 साल तक स्कूल जाता है, तो उसको परमानेंट रेजिडेंस मिल जाएगा और उसकी बेस पर फिर उसके वालिदैन को भी परमानेंट रेजिडेंस मिल जाएगा। शर्त यह है कि जब बच्चा पैदा हुआ हो तो उसके वालिदैन लीगल हों PORTUGAL में। और रेजिडेंस परमिट हासिल करने का प्रोसेस इतना आसान है कि अगर आप PORTUGAL में लीगल एंटर होते हैं, आपकी एंट्री लीगल है, तो आपको सिर्फ 6 महीने का टैक्स पे करना होता है और आपको सैफ की तरफ से अप्रूवल की ईमेल आ जाती है। उसके बाद आप बायोमेट्रिक्स की डेट अप्लाई कर सकते हैं, यानी स्पानियोल में जैसे फिंगर का सीता ले सकते हैं। अगर आप इलीगल हैं तो आपको 1 साल का टैक्स पे करना होगा। उसके बाद सिस्टम में आप लीगल शो हो जाएंगे। आपको फिर उसके बाद बायोमेट्रिक्स की डेट मिल जाएगी और आप अपना टेम्परेरी परमिट हासिल कर सकते हैं। पहले आपको 2 साल का टेम्परेरी परमिट मिलता है, उसके बाद आपको 3 साल का टेम्परेरी परमिट मिलता है। जब आपका टोटल 5 साल का टेम्परेरी परमिट पूरा हो जाता है तो उसके बाद आपको, अगर आपने टैक्सेस वगैरह सारे क्लियर किए हुए हैं, पे किए हुए हैं, तो आपको 5 साल का परमानेंट रेजिडेंस मिल जाता है। और जब आपको परमानेंट रेजिडेंस मिल जाता है तो आप PORTUGAL की नेशनैलिटी अप्लाई करने के अहल भी हो जाते हैं और फिर विद इन सम मंथ्स आपको नेशनैलिटी भी मिल जाती है।
आपके पास PORTUGAL का रेजिडेंस परमिट होने का एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये है कि आप अपना फैमिली वीज़ा बहुत आसानी से लगवा सकते हैं। यानी कि सिर्फ तीन महीने का टैक्स पे करके गवर्नमेंट को आप अपना स्पाउस वीज़ा, यानी शोहर अपनी बीवी और बच्चों का, और अगर बीवी है तो वो अपने शोहर का अपने कंट्री से, जहाँ पे भी वो है, चाहे इंडिया, पाकिस्तान या दुनिया में कहीं भी है, तो वो उसको बड़ी आसानी से PORTUGAL में बुला सकते हैं। और स्पेशली वो लोग जो जिन कंट्रीज़ में फैमिली वीज़ा बहुत मुश्किल से लगता है, जैसे यूके वगैरह के लोग यहाँ पे आके PORTUGAL में अपना कार्ड चेंज करवाते हैं और अपना फैमिली वीज़ा अप्लाई करते हैं। और आप अगर europe के भी किसी कंट्री में हैं और आपको अपना स्पाउस वीज़ा लगवाने में मुश्किल पेश आ रही है, तो आप PORTUGAL में आके अपना जो रेजिडेंस परमिट है वो चेंज कराएं, यानी कि अपने पेपर्स PORTUGAL के पेपर्स में चेंज कराएं, तो बड़ी आसानी से आप अपने जो फैमिली को और बच्चों को बुला सकते हैं अपने मुल्क से। इसके अलावा PORTUGAL में आप विज़िट के लिए जा सकते हैं, बिज़नेस के लिए जा सकते हैं, स्टडी के लिए जा सकते हैं। इन सारे कामों में आप इंटरेस्टेड तो हैं, लेकिन आप परेशान हैं कि आपके वहाँ पे कोई कॉन्टैक्ट्स नहीं है, आपका कोई जानने वाला नहीं है या आपको वहाँ की लैंग्वेज नहीं आती, तो फिर आपने फ़ोन उठाना है और कांटेक्ट करना है Always Promise से। इनके नंबर्स आपको स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं, वेबसाइट और उनका ऑफिस एड्रेस आपको स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है। आप नोट कर लें, इसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल रही हूँ। ये आपको हर किस्म के तमाम लीगल मैटर्स में एडवाइस करेंगे। अगर आप PORTUGAL में लीगल या इलीगल हैं तो ये आपको हर किस्म की लीगल एडवाइस सर्विस देते हैं, आपको लॉयर अकाउंटेंसी सर्विस देते हैं। अगर आप लीगल हैं या इलीगल हैं, आप अपना टेम्परेरी या परमानेंट परमिट या रेजिडेंस हासिल करना चाहते हैं तो आप Always Promise वालों से कांटेक्ट करें, वो आपकी हर मामले में हेल्प करेंगे। अगर आपने काम ढूंढना है, अगर आपने अपना कारोबार स्टार्ट करना है, अगर आपका कारोबार दुनिया में कहीं भी है और आप उसकी ब्रांच PORTUGAL में खोलना चाहते हैं तो आपकी मुकम्मल रहनुमाई होगी। अगर आपको पेपर्स के लिए कॉन्ट्रैक्ट चाहिए, अगर आपको रिहाइश चाहिए, आपको एयरपोर्ट से पिक एंड ड्रॉप चाहिए, अगर आप ट्रांसलेटर की सहूलत लेना चाहते हैं, आप फिज़िकल नंबर लेना चाहते हैं, आपको नीफ नंबर चाहिए, या आपने जुनता लेना है, या फिर आपने PORTUGAL की नेशनैलिटी अप्लाई करनी है, तो हर काम में, हर मामले में Always Promise वाले आपके लिए मौजूद हैं। आपने इनसे कांटेक्ट करना है। आप चाहे तो पूरा पैकेज ले सकते हैं, आप चाहे तो सिर्फ एक सर्विस की फ़ीस पे करके सिर्फ वही सर्विस ले सकते हैं। अगर आपके पास पूरे पैसे नहीं हैं तो आप पैसे एक साथ में डिवाइड कर सकते हैं और आप नोटरी से जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उनको ट्रांसलेट या अटेस्ट भी करवाया जाता है।
हत्ता कि जितनी भी मुश्किलात आपको PORTUGAL रहते हुए आपको दरपेश हो सकती हैं, उन सब में ये आपकी लीगल हेल्प करते हैं। तो आप इनसे कांटेक्ट ज़रूर करें और इस वीडियो को शेयर करें अपने उस फ्रेंड के साथ जो इंटरेस्टेड है PORTUGAL के पेपर्स लेने में, PORTUGAL में कारोबार करने में या PORTUGAL के किसी भी लीगल डॉक्यूमेंट के हसूल में। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।